नमस्कार दोस्तों, मैं हूं राजेश और आप देख रहे हैं एंजल टेक एनालिसिस। तो आज जैसा कि मैं हर वीकेंड पर आप लोगों के लिए कोई स्टॉक लेकर आता हूं और उसकी पूरी एनालिसिस करके बताता हूं, आपको सिखाता हूं कौन से लेवल इम्पोर्टेंट है, ये सब चीज़ों की मैं जानकारी देता हूं। तो जैसा आप लोग को पता है कि पूरा वर्ल्ड जो है इस समय कोरोना वायरस से इफेक्टेड हो चुका है और मतलब जैसा कि आप देख रहे हैं कि जो वर्ल्ड इंडाइसिस है उसमें कितनी ज़्यादा भारी गिरावट देखने को मिल रही है। तो हमारा भी जो देश जो इंडिया है वो भी इससे कुछ अछूता नहीं है, जिसके चलते आप देख सकते हैं कि शेयर मार्केट में कितनी ज़्यादा भारी गिरावट जो है देखने को मिल रही है। ये क्रैशेज एक तरह का आप देख लीजिए, जैसा एक 2008 में जो क्रैशेज आई थी, वो जो क्रैशेज थी that was the financial crisis, वो जो एक फाइनेंशियल क्राइसिस थी। बट ये जो है लोग, this is a life, मतलब लोग अपने ज़िंदगी के लिए लड़ रहे हैं, मतलब अपने हेल्थ के लिए, एक ये समझ लीजिए हेल्थ इशू की एक क्राइसिस है। और अगर देखा जाए तो मार्केट मेरे हिसाब से नियर अबाउट 2000 के नियर अबाउट गिर चुकी है, जितनी मार्केट 2008 में गिरी थी। और मुझे सबसे बड़ा दुख ये है कि जो भी मेरे भाई इन्वेस्टर जितने भी थे जिन्होंने मतलब स्टॉक मार्केट में इन्वेस्ट कर रखा था, उनकी जो है कैपिटल इस समय जो है 50 to 60% जो है डाउन हो चुकी है। तो देखिए ऐसे टाइम में आपको घबराने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है। मार्केट जब फिर रिकवर करना चालू करेगी तो आपको जो है बहुत अच्छा बाउंस बैक आपको दिखाएगी। तो इसलिए देखिए मार्केट में जो है इन्वेस्टर मेरे दोस्त जो भी हैं, डरिए मत, ठीक है ना, हौसला बनाए रखिए, मार्केट फिर रिकवर करेगी और एक आपको अच्छा लेवल दिखाएगी। तो चलिए आज हम जो है मैं आज इस मुद्दे पर बात करना चाहता हूं कि निफ्टी में जो है, निफ्टी और बैंक निफ्टी जिस तरह से हमको कंटिन्यू डाउनफॉल ही दिखा रहा है, तो आम बात जो मेरा मुद्दा है आज, वो मुद्दा ये है कि मतलब निफ्टी और बैंक निफ्टी कितना और गिर सकती है। तो फिलहाल मैं आज बात करूंगा NIFTY 50 की, क्योंकि जो है हमारे देश की जो है टॉप की 50 कंपनियां जो है NIFTY 50 में ही लिस्टेड हैं। तो हम आज इसके बारे में बात करेंगे कि निफ्टी में अभी और कितनी गिरावट हो सकती है, निफ्टी के लिए कौन से लेवल जो है आने वाले दिनों में कौन से लेवल इंपॉर्टेंट है जहां पर जाकर निफ्टी रुक सकती है, ठीक है ना। हमको आने वाले दिनों में निफ्टी में क्या करना चाहिए, हम ऐसा क्या करें कि जिससे हमारा कैपिटल कंटिन्यू ग्रो करता जाए। तो उससे पहले मैं अनुरोध करूंगा जो भी मेरे दोस्त सज्जन मित्र यहाँ पर नए हैं और पहली बार मेरा चैनल देख रहे हैं तो कृपया करके मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए और डिस्क्रिप्शन में जो है टेलीग्राम का लिंक भी दिया हुआ है और आप चाहें तो टेलीग्राम भी जो है ज्वाइन कर सकते हैं। वहां पर देखिए मैं कंटिन्यू एक दो कॉल देता रहता हूं और जो है चार्ट वगैरह पोस्ट करता रहता हूं, जिससे आपको जो है शेयर मार्केट में जो है ट्रेंड लाइन और सपोर्ट, ये भी जो भी टेक्निकल एनालिसिस है आपको सीखने में काफी हेल्प मिलेगी। तो मेरी इतनी सी गुजारिश है कि मतलब जो है अगर आपको चैनल अच्छा लगे तो चैनल जरूर सब्सक्राइब करके जाइएगा।
तो चलिए आइए शुरू करते हैं NIFTY 50 की एनालिसिस। तो देखिए ये है वन डे का चार्ट और वन डे के चार्ट में जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पर निफ्टी ने जो हाई लगाया था वो नियर अबाउट 12,000 और जो है 500 के नियर अबाउट मार्केट गई थी और लोग ऐसा प्रेडिक्शन कर रहे थे कि मार्केट जो है अभी काफी ऊपर यहाँ से बाउंस बैक कर सकती है, ऊपर जा सकती है। बट देखिए जब न्यूज़ आई कोरोना वायरस के बारे में और जैसा कि आपने देखा इटली और चाइना मतलब बहुत ही ज़्यादा अफेक्टेड हुए हैं, ठीक है ना, और वहाँ पर सबसे ज़्यादा केसेस पाए गए हैं। बट जब इंडिया में इसकी बात खोली, यहाँ पर भी कुछ जो है केसेस पॉजिटिव पाए गए, तो मार्केट ने जो है नेगेटिव इम्पैक्ट करना चालू कर दिया है। देखिए ये मार्केट क्यों गिर रही है, because देखिए एक स्लम्प आ चुका है, बिजनेस वगैरह सारे बंद हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं कोई भी अगर बिजनेस है तो मतलब इस समय वो ठप पड़ा हुआ है और कंपनियां जो है अपने क्लाइंट्स को जो है घर पर रहकर काम करने के लिए कह रही हैं। मेरा भी आपसे ये अनुरोध है, देखिए जब बहुत ज़्यादा ज़रूरत हो तभी घर से बाहर निकलिए, अदरवाइज जो है घर से बाहर मत निकलिए, ठीक है ना। अपना और बच्चों का खास तौर पर ध्यान रखिए, ठीक है ना। देखिए यहाँ पर जो है आपकी जो है सेफ्टी और आपकी सावधानी ही आपका यहाँ पर बचाव है, ठीक है ना। तो मेरी आपसे इतनी गुजारिश है। चलिए निफ्टी की बात करते हैं। तो मैं जैसा कह रहा था कि 12,500 का जो है इसने हाई लगाया था, उसके बाद जब से कोरोना की खबरें आने चालू हुई, न्यूज़ फ्लैश होने चालू हुए, तब से मार्केट देखिए कंटिन्यू जो है गिरना चालू हो गई। और मार्केट जैसा कि आप देख सकते हैं 12,500 के लेवल से आप ये देखिए 7832 रुपये तक का इसने लेवल दिखा दिया है। तो नियर अबाउट मार्केट जो है 25 to 30% जो है अपने हायर लेवल से नीचे गिर चुकी है। अभी हम देखेंगे कि मार्केट और नीचे कहां तक जा सकती है, हमको आने वाले दिनों में क्या करना चाहिए कि हम जो है निफ्टी से जो है काफी अच्छे पैसे अपने बना सकें, कैपिटल अपना जो है काफी बड़ा कर सकें। तो चलिए अभी हम बात करेंगे, देखिए वन डे के चार्ट में तो मैं अभी आपको कुछ बताने की कोशिश करूंगा तो आपको जो है पिक्चर बिल्कुल क्लियर नहीं हो पाएगी। तो मैं जो है इसको वीकली चार्ट कर लेता हूं और वीकली चार्ट में फिर आपको समझाता हूं कि जो है हमको निफ्टी में क्या करना चाहिए और इसके लेवल जो है कौन कौन से इंपॉर्टेंट है। तो चलिए यहाँ पर देखिए क्या हुआ था। जो यहाँ पर हायर लेवल का जो पॉइंट है, हायर लेवल के पॉइंट पर एक यहाँ पर चैनल बन रहा था। ये देखिए जैसा कि मैं आपको यहाँ पर ड्रॉ करके दिखा रहा हूँ, यहाँ पर एक चैनल बन रहा था और जो चैनल बन रहा था देखिए यहाँ पर दो हमारे पास हम कह सकते हैं, एक तो हमारा जो टेक्निकल जो हम एनालिसिस करते हैं उस टेक्निकल बेसिस पर भी कुछ यहाँ पर सिग्नल दिखाई दे दिए थे कि निफ्टी जो है अब नीचे जाने की तैयारी करेगा। सेकेंडली जो है इसको कंफर्म जो है कोरोना वायरस ने कर दिया, तो मतलब मल्टी कंफर्मेशन हो गई थी एक तरह से इसके गिरने की, ठीक है ना। तो देखिए मैं आपको यहाँ पर ये बताने की कोशिश कर रहा था कि यहाँ पर देखिए इसने जो है चैनल टाइप का यहाँ पर बनाया हुआ था और यहाँ पर आप जैसा देख रहे हैं निफ्टी हायर हाई लगा रही थी। ये देखिए हाई लगाया, फिर हायर लो लगाया, फिर हायर हाई लगाया, फिर हायर लो, फिर हायर हाई।
और उसके जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं नीचे अगर आप RSI को देख रहे होंगे तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर साफ एक कंफर्मेशन आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा था कि निफ्टी ने जो है RSI में जो है बेरिश डाइवर्जेंस भी बना लिया था। तो जब जहां पर भी इस तरह की सिचुएशन कोई होती है कि अगर स्टॉक हायर हाई लगाता है और जो है नीचे RSI जो है बेरिश डाइवर्जेंस बनाता है तो उसके जो है 90% चांस हो जाते हैं नीचे जाने के। तो ये तो एक कंफर्मेशन तो ये हो गई थी निफ्टी की नीचे जाने की। ऊपर से जो है मतलब आग में जो है पेट्रोल छिड़क दिया क्या कोरोना वायरस ने, ठीक है ना। तो चलिए अभी हम इसकी बात करते हैं। चलिए ठीक है, अभी जब इसका लेवल ब्रेक हुआ था तो लेवल ब्रेक होने के पास हमारे पास जो है इंपॉर्टेंट लेवल था, वो लेवल ये था देखिए, जहां से मतलब निफ्टी सपोर्ट ले सकती थी। ये लेवल जो है हमारे पास ये इंपॉर्टेंट था, ठीक है ना। बट यहाँ पर जो है निफ्टी ने सपोर्ट नहीं लिया, कोरोना वायरस की जो है न्यूज कंटिन्यू फ्लैश होती रही और जो है मामले नए सामने आते रहे, ठीक है ना। उसके बाद फिर जो है मार्केट ने कंटिन्यू गिरावट जारी रखी। सेकंड हमारे पास जो सपोर्ट था वो देखिए ये सपोर्ट था, आप ये देख सकते हैं यहाँ पर देखिए ये सपोर्ट था, मार्केट यहाँ पर सपोर्ट ले सकती थी बट यहाँ पर मार्केट ने सपोर्ट नहीं लिया। और देखिए इतना क्लियर एक डाउनफॉल हमको देखने को मिला। और देखिए इस समय जो है और थर्ड टाइम जो है मतलब मुझे ऐसा लगा था कि मार्केट जो है यहाँ से कुछ रिकवर कर जानी चाहिए, ठीक है ना। ये क्योंकि एक बहुत अच्छा सपोर्ट था। ये जो आप लेवल देख सकते हैं ये 8900 और 9000 का लेवल था, बट निफ्टी ने यहाँ भी जो है मतलब यहाँ पर स्टॉप नहीं हुआ और कंटिन्यू गिरावट जारी रही। अभी देखिए हमारे पास जो ये सपोर्ट था जो आप ये देख सकते हैं, हमारे पास 7800 टू 7900 का जो है एक बहुत अच्छा सपोर्ट है, जहां पर निफ्टी ने जो है एक आप अगर यहाँ पर ध्यान से अगर इस कैंडल को अगर देखेंगे, वीकली कैंडल को अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर इसने एक हैमर कैंडल टाइप का बनाया हुआ है, ठीक है ना। अगर अब निफ्टी अगर इसको ब्रेक करता है, ये लेवल अगर ब्रेक करता है तो निफ्टी अभी और आगे कहाँ जा सकता है हम ये देखने की कोशिश करेंगे। मैं इसको डिलीट कर देता हूं, नहीं तो फिर जो है आपको कंफ्यूजन आपको हो जाएगी। देखिए अभी अगर निफ्टी फिर जो है इसको ब्रेक करता है तो हमारे पास जो लेवल निकल के आ रहा है वो लेवल ये है। ये देखिए ये जो मैंने यहाँ पर ड्रॉ करके रखा हुआ है नियर अबाउट 6800 रुपीज का लेवल, 6800 टू 7000 का जो है ये अब इसके लिए इंपॉर्टेंट सपोर्ट बन चुका है। अगर देखिए इसको एक और यहाँ पर एक माइनर लेवल मैं यहाँ पर देख रहा हूं, मैं आपको दिखा देता हूं। ये जो है एक ये माइनर लेवल है, ये कोई मेजर लेवल नहीं है, ये जो है एक माइनर लेवल है नियर अबाउट 7500 रुपीज का। अब ये अगर 7500 रुपीज पर आकर रुकता है और यहाँ पर कुछ गवर्नमेंट की तरफ से कुछ नए जो है अनाउंसमेंट होते हैं, ठीक है ना, या मार्केट में अगर गवर्नमेंट जिस तरह से मतलब लिक्विडिटी जो है प्रोवाइड करती है तो यहाँ पर मार्केट के कुछ ऊपर जाने के चांस हैं। बट अगर ये 7500 का लेवल भी अगर इसने ब्रेक किया तो ये 6800 रुपीज का जो है इसका एक कंफर्म लेवल आपको देखने को मिल सकता है। और जो निफ्टी का जो सबसे आज तक का जो हम कह सकते हैं सबसे बड़ा लेवल और सबसे इंपॉर्टेंट लेवल है, वो लेवल ये देखिए मैं ड्रॉ करने जा रहा हूं, इसको जरा ध्यान से देखिएगा। ये लेवल है 6000 टू 6200 रुपीज का, ठीक है ना। ये आप ये देखिए, क्योंकि यहां पर निफ्टी ने एक बार जो है हाई लगाया था और सेकंड टाइम भी जो है निफ्टी ने फिर इसी लेवल पर आकर हाई लगाया था, थर्ड टाइम भी गया था, फोर्थ टाइम गया था, फिफ्थ टाइम गया था और सिक्स्थ टाइम में फाइनली इसको ब्रेक किया था और इसको जनवरी 2014 में ब्रेक किया था, ठीक है ना। तो अभी देखिए मैं जो आपको बताने की कोशिश कर रहा हूं कि अभी इसके बाद जो है अगर ये दोबारा जो इसका लो लग चुका है आज निफ्टी का 7800 रुपीस का, अगर अब ये लेवल ब्रेक होता है तो आपको 6800 रुपीस सॉरी 7500 रुपीस का एक क्लियर कट लेवल जो है आपको देखने को मिल सकता है। 7500 का लेवल जो है निकलने के बाद 6800 रुपीस का लेवल क्लियर कट आप देखेंगे और 6800 रुपीस का लेवल निकलने के बाद 6000 टू 6200 रुपीस का लेवल। बट मैं देखिए मैं भगवान से यही करूंगा कि प्रे करूंगा कि जो है इतनी गिरावट ना आए, क्योंकि हमारे इन्वेस्टर भाइयों का जो है हिम्मत जो है जवाब दे चुकी है। सो आप घबराइए मत, ऐसे सिचुएशन में जो है अगर आप चाहें तो आप एवरेज कर सकते हैं, कंटिन्यू जो है स्टॉक लेके रख सकते हैं। बट मेरा मानना यह है कि अभी आप जो है कंटिन्यू एक ही मतलब वन शॉट में जो है किसी भी स्टॉक में इन्वेस्ट मत करिएगा। अगर आपको इन्वेस्ट करना ही है तो 25, 25, 25 एंड 25 4 पार्ट में इन्वेस्ट करिएगा। इन्वेस्टिंग का एक जो है बहुत अच्छा आपको जो है मौका यहाँ पर मिल रहा है। चलिए मैं अब ये जो है ना कुछ लेवल ये जो है मैं इसको डिलीट कर देता हूँ, फिर मैं आपको कुछ ट्रेंड लाइन वगैरह ड्रॉ करके दिखाता हूँ कि आपको मतलब उन सब चीज़ों में मदद मिलेगी। ये दो लेवल में रहने देता हूँ जो अब इसके लिए फ्यूचर लेवल जो आगे वाले आने वाले दिनों में जो काम कर सकते हैं। तो चलिए अभी हम इसकी बात करते हैं, ट्रेंड लाइन की मैं बात कर रहा था। तो देखिए यहाँ पर एक ट्रेंड लाइन ये बन रही थी, जैसा आप देख सकते हैं यहाँ पर ये जो ट्रेंड लाइन थी, ये ट्रेंड लाइन नियर अबाउट ये जो सपोर्ट मैंने यहाँ पर एक और ड्रॉ किया था, ये इसको मैं नीचे कर लेता हूँ, ये सपोर्ट था। और ये देखिए एक तो यहाँ पर हॉरिजॉन्टल लाइन का सपोर्ट था, सेकेंडली यहाँ पर ट्रेंड लाइन का सपोर्ट था और ये लेवल था 9800 रुपीज का। और फाइनली इस लेवल को भी जो है निफ्टी ने ब्रेक कर दिया था, ठीक है ना। जब इस लेवल को ब्रेक कर दिया था वहां पर मैंने फ्यूचर में कुछ शॉर्ट बनाए थे जो है मैंने बाद में जो है रिकवर कर लिए थे। और चलिए उसके बाद हम देखते हैं कि मतलब दूसरी ट्रेंड लाइन मैं आपको ड्रॉ करके दिखा देता हूं। दूसरी ट्रेंड लाइन ये है, ये देखिए ये चीज, और मैं इसको डिलीट कर देता हूँ, फिर जो है आपको अच्छे से जो है दिखाई देगा। ये देखिए, ये जो मैंने दूसरी जो है ट्रेंड लाइन ड्रॉ करके रखी हुई है, ये ट्रेंड लाइन भी जो है अभी आप देख सकते हैं ब्रेक हो चुकी है। और निफ्टी जो है अपने 200 मूविंग एवरेज, ये जो है मैं इसको जो है इसका कलर कुछ डार्क कर देता हूं, फिर आपको जो है अच्छे से पता लगेगा। ये जो रेड कलर जो है ये 200 की मूविंग एवरेज है और जैसा कि आप देख सकते हैं कि निफ्टी ने 200 की मूविंग एवरेज के नीचे वीकली कैंडल में क्लोजिंग दे दी है। तो देखिए थोड़ी सी तो मतलब घबराने वाली बात है यहाँ पर, ठीक है ना। अभी जो देखिए ये ट्रेंड, हाँ चलिए मैं ट्रेंड लाइन की बात कर रहा था, ये ट्रेंड लाइन भी देखिए फाइनली ब्रेक हो चुकी है। और अभी मैं इसको जो है मंथली कैंडल में लगा लेता हूं। मंथली कैंडल में हम देखते हैं कि यहाँ पर क्या हो रहा है। तो देखिए यहाँ पर जो सबसे मेन जो ट्रेंड लाइन थी जो मैंने अभी आपको ड्रॉ करके दिखाई है, ठीक है ना, ये देखिए ये जो येलो कलर में आप देख रहे हैं ये सबसे मेन ट्रेंड लाइन थी जो मतलब जब से निफ्टी अभी ये कहाँ से है नियर अबाउट, मैंने ये 2008 की जो क्राइसिस थी मैंने वहां से लेकर 2020 तक के लिए ये जो है लॉन्ग टर्म की ट्रेंड लाइन ड्रॉ कर दी है। तो फाइनली जो है निफ्टी ने इस लॉन्ग टर्म की ट्रेंड लाइन को ब्रेक करके आप यहाँ पर देख सकते हैं इसने यहाँ पर नीचे क्लोजिंग दे दी है। तो देखिए डे में तो ये वीक है और जो है वीकली में भी वीक है, बट अब इसने जो है मंथली में भी जो है क्लोजिंग इसके नीचे दे दी है। अभी देखिए अगर अब इसका ये लो 7800 रुपीज का लो अगर ब्रेक होता है तो निफ्टी आपको जो है काफी डाउनफॉल दिखा सकती है, इस चीज का ध्यान रखिएगा। सेकेंडली मेरा सजेशन ये है कि मार्केट में कभी भी जो है आप यह 2 और 4 जो है ग्रीन कैंडल देखकर बाइंग पोजीशन बिल्कुल मत अभी बनाइएगा, क्योंकि देखिए ये बहुत डेंजरस हो सकता है। क्योंकि जैसा कि मैंने आपको मंथली, वीकली, डेली सारे चार्ट दिखा दिए, ठीक है ना, तो आप जो सबसे बड़ा चार्ट है वो मंथली आपके सामने आपके स्क्रीन पर है और मंथली कैंडल में भी जो है आप देख सकते हैं यहाँ पर जो है ट्रेंड लाइन के नीचे क्लोजिंग दे दी है और जो है जो इसका सपोर्ट था, जो हॉरिजॉन्टल लाइन का सपोर्ट था, उसके भी नीचे क्लोजिंग दे दी है। ये देखिए ये जो मैंने व्हाइट कलर की ये ड्रॉ करके रखी हुई है ये हॉरिजॉन्टल सपोर्ट है इसका, ठीक है ना। थोड़ा सा मैं इसको डार्क कर देता हूँ, ठीक है। और ये जो मैंने ट्रेंड लाइन यहाँ पर ट्रेंड लाइन को भी मैं थोड़ा डार्क कर देता हूँ, ये लीजिए, ठीक है। तो ये देखिए ये जो सपोर्ट है, ये जो सपोर्ट था हॉरिजॉन्टल लाइन का, इसके नीचे भी क्लोजिंग आ गई है और ये जो मैंने ट्रेंड लाइन ड्रॉ करके रखी हुई है इसके नीचे भी क्लोजिंग आ चुकी है। तो फाइनली और क्लियर कट मैं आपको बात बता रहा हूं कि देखिए जब तक मार्केट में कोई मतलब पॉजिटिव न्यूज नहीं आती है तब तक आप इसमें जो है इसमें क्या, चाहे बैंक निफ्टी है, चाहे निफ्टी है, चाहे कोई भी स्टॉक है, जो भी स्टॉक, चाहे एफएनओ में कोई स्टॉक है, कोई भी आप किसी में भी बाइंग पोजीशन मत बनाइए। देखिए अगर आप बाइंग पोजीशन बनाते हैं तो अगर मार्केट ऊपर जाती है तो बहुत छोटे छोटे कैंडल बनाकर जाएगी, ठीक है ना। बट अगर मार्केट नीचे की तरफ आती है तो एक बहुत बड़ी कैंडल बनाकर नीचे आएगी, क्योंकि मेन ट्रेंड जो है वो ट्रेंड है डाउन ट्रेंड। सो आप जो है ट्रेंड को कैच करके चलिए, because trend is our friend, ठीक है ना। अगर आप ट्रेंड के साथ चलेंगे तो आप यहाँ पर अच्छा पैसा बना पाएंगे। तो देखिए मैं जो है आपको ये बता रहा था कि ये जो 7800 रुपीज का ये जो लेवल था, अभी निफ्टी यहाँ पर सपोर्ट लेकर यहाँ पर जो है खड़ी हुई है। अभी आने वाले टाइम में अगर ये लेवल ब्रेक होगा तो आपको मैंने क्लियर कट बता दिया है कि जो है 7500, उसके बाद फिर जो है 6800 टू 7000। और मैं आपको ये हिंदी में एक्सप्लेन कर देता हूं। अगर 7800 रुपए का लेवल ब्रेक होता है तो इसके बाद आपको जो है 7500 रुपए का लेवल और उसके बाद जो है 6800 रुपए से लेकर 7000 तक का लेवल जो है निफ्टी के लिए अब बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना। बट इसके लिए जो सबसे बड़ा जो लेवल है, जो मैंने यहाँ पर ये ड्रॉ करके रखा हुआ है, ये 2007 से लेकर 2020 तक ये सबसे बड़ा इसका इंपॉर्टेंट सपोर्ट है, जो है 6200 टू 6300 रुपीज का, 6200 रुपए से लेकर 6300 रुपीज का। तो जो है आप इन चीजों का ख्याल रखिएगा और जो है मार्केट में कोई भी बाइंग पोजीशन बनाकर मत चलिएगा। फिलहाल जो है मार्केट अभी बहुत नेगेटिव है और आने वाले टाइम में मेरे को लगता है मार्केट और नेगेटिव हो सकती है। मार्केट वैसे देखिए मेरे को जहां तक उम्मीद है ये 6200 तक और 6200 टू 6500 तक मुझको मार्केट दिख रही है, ठीक है ना। Because देखिए मार्केट में अभी कोई ऐसी कंडीशन सारी सेम है, ठीक है ना। अभी कोई भी ऐसा कुछ बदलाव नहीं आया है कि हमने कोई कोरोना वायरस पर कोई जो है विक्ट्री पाली हो या इसका कोई वैक्सीन हमने कोई ईजाद कर लिया हो या फिर कोई प्रॉपर जो है सोल्यूशन इसका भी निकल कर नहीं आया है। तो सो आप जो है लॉजिक को समझिए, लॉजिक को समझकर ट्रेड करिए, ठीक है ना। ये पैसा बनाने का टाइम है, यहाँ पर पैसा बनाइए, ठीक है ना। देखिए मैं आपको ये चीज समझा रहा हूं कि हमने पैसा मतलब किसी गलत चीज से नहीं बनाना है, हमने अपनी ट्रेडिंग करके पैसा बनाना है और सेल साइड रहकर ही पैसा बनाना है, ठीक है ना। तो ये चीजें फॉलो करिए, ठीक है ना। बाइंग साइड बिल्कुल मत जाइएगा। बाकी रहेगी इसकी जो है टेक्निकल एनालिसिस की बात, तो मैं आपको यहाँ पर बता दूं ये ज्यादातर फ्लैग पैटर्न में ज्यादातर ट्रेड करता है, ये देखिए, ठीक है ना। देखिए अब मैं यहाँ पर पिछली बात करने का तो कोई फायदा नहीं है, because Nifty जो है अभी कंटिन्यू डाउनफॉल में है, तो हम फ्यूचर की बात करते हैं कि आने वाले टाइम में क्या हो सकता है, इसलिए मैंने जो है आपको ये सारी चीजों की एनालिसिस करके बताई है। और मैं उम्मीद करता हूं कि मतलब मेरा कोई भी दोस्त भाई जो है अभी इसमें कोई बाइंग पोजीशन नहीं बनाएगा, सेल साइड ही इसको देखिए अभी फिलहाल, क्योंकि आप ये देख सकते हैं कि ये जो कैंडल जो बनी है, ये जो कैंडल देखिए हमको वीकली चार्ट में तो हमको एक हैमर कैंडल दिख रही थी, लेकिन अभी आप अगर इसको देखें तो एक ये महा बेरिश एंगल्फिंग कैंडल जिसको हम कह सकते हैं, बेरिश एंगल्फिंग कहते हैं, महा मैंने खुद लगा दिया है, बट मतलब ये बहुत बड़ी बियरिश एंगल्फिंग कैंडल है। सो जो है मार्केट में बिल्कुल भी अभी बाई साइड मत देखिएगा। और यहाँ पर ये देखिए, ये जो है कंटिन्यू, ये जो है RSI ने जो है बियरिश डाइवर्जेंस बनाया था। तो ये दो सिनेरियो के चलते जो है मार्केट जो है नीचे आई है। और जो है ध्यान रखिएगा, जो है सेफ ट्रेडिंग करिएगा। अगर आपको ट्रेड कोई नहीं मिलता तो ट्रेड मत करिए। देखिए ऐसे टाइम में जो है मार्केट में वॉलेटिलिटी बहुत ज्यादा है, बहुत ही ज्यादा है। आप जैसा देख सकते हैं 500 और 1000 पॉइंट के बीच जो है निफ्टी एक दिन में मूव कर जा रहा है, और बैंक निफ्टी जो है 3000 से 4000 पॉइंट, 2000 पॉइंट एक दिन में मूव कर जा रहा है। ठीक है, अगर आप ट्रेड करते हैं तो स्टिक स्टॉप लॉस लगाकर काम करिए, और अदरवाइज जो है मैं तो कहता हूं अगर आप नए हैं तो अभी मार्केट में ट्रेड मत करिए। अभी आप सिर्फ जो है मार्केट की जो है चाल को देखिए कि मार्केट किस तरह से ऊपर नीचे हो रहा है, क्योंकि मार्केट में उथल पुथल इस टाइम बहुत ज्यादा है। सो वॉलेटिलिटी बहुत ज्यादा है, तो बचकर रहिए, अपना कैपिटल सेफ रखिए। अगर आपका कैपिटल सेफ रहेगा तो आने वाले टाइम में आप ट्रेडिंग कर पाएंगे। अगर आपका कैपिटल ही वॉश आउट हो गया तो फिर जो है आने वाले टाइम में फिर जो है ट्रेड करना मुश्किल हो जाएगा। चलिए, मैं उम्मीद करता हूं कि जो है मेरे द्वारा बनाई गई वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक करिए, कमेंट करिए और शेयर करिए। और मैं अपने दोस्तों से गुजारिश करूंगा, जो भी मेरे दोस्त चैनल पहली बार देख रहे हैं, कृपया चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। और जो है मैं डिस्क्रिप्शन में भी जो है टेलीग्राम का लिंक दे रखा है, वहां पर जाकर जो है लिंक से आप जो है टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं। सेकंड जो है अगर आप मेरे द्वारा नीचे जो है डिस्क्रिप्शन में जो है अलाइस ब्लू अकाउंट ओपन करने के लिए एक लिंक दे रखा हुआ है, अगर आप उसके थ्रू जाकर अपना अकाउंट ओपन करते हैं तो आपको जो है मेरी तरफ से एक सपोर्ट ग्रुप में आपको जो है ऐड कर लिया जाएगा, और उसमें जो है मैं एक या दो कॉल जो है मैं बहुत अच्छी अच्छी कॉल वहां पर मैं देता रहता हूं। और आपको जो है अगर आप मेरे साथ जुड़ना चाहते हैं, मेरा पैकेज लेना चाहते हैं, तो उसमें भी आपको 10 to 20% का जो है डिस्काउंट मिलेगा। देखिए मैं जो है मेरा जो पैकेज जो है वो देखिए उसमें क्या होता है, उसमें मैं बता देता हूँ। उसमें देखिए मैं एक तो मतलब कंप्लीट ट्रेडिंग प्रोवाइड करता हूँ, ट्रेनिंग सॉरी, ठीक है ना, आपको कंप्लीट ट्रेनिंग प्रोवाइड करूंगा शेयर मार्केट की, शेयर मार्केट में टेक्निकल एनालिसिस किस तरह से काम करते हैं, ठीक है ना। और जो है मैं आपको कुछ वहां पर स्ट्रेटेजीज बताऊंगा कि जो आपको स्ट्रेटेजीज वो फॉलो करनी है, ठीक है। आपको मैं चार्ट के बारे में बताऊंगा, चार्ट का सेटअप हमारा किस तरह का होना चाहिए, हमारे स्विंग ट्रेडिंग का सेटअप कैसा होना चाहिए, हमारा इंट्राडे ट्रेडिंग का सेटअप कैसा होना चाहिए, कमोडिटी में किस तरह से ट्रेड करना है, करेंसी में किस तरह से ट्रेड करना है। सेकेंडली जो है मतलब आपको एक तो मैं ये जो है ट्रेनिंग तो मैं कंप्लीटली प्रोवाइड करता हूँ, ये मैं वेबिनार के थ्रू ट्रेडिंग प्रोवाइड करता हूँ। और सेकेंडली जो है मंडे टू फ्राइडे आपको मैं कॉल देता हूँ। उस कॉल से ये फायदा है कि आप उस कॉल से जो है कंटिन्यू प्रॉफिट बनाते हैं और डेली अपना अकाउंट जो है ग्रीन में क्लोज करिए, ठीक है ना। उसमें देखिए कॉल जो मेरी होती है उसमें कई स्टूडेंट्स जो है मेरे वो within 1 week, within 2 week भी अपनी जो है फीस रिकवर कर लेते हैं। बट जो ऐसी मार्केट चल रही है इसमें तो जो है मेरे कुछ क्लाइंट ने है 2-3 दिनों में भी अपनी जो है फीस रिकवर कर ली है। तो चलिए फिलहाल इसके बारे में बात नहीं करूंगा। बात जो मैं करूंगा वो जो है निफ्टी के बारे में, और जो है इसका जो है बहुत अलर्ट होकर इसमें ट्रेडिंग करिएगा, सावधान रहिएगा, ठीक है ना। बाकी जो है कोरोना वायरस से जो है बचिए, अपना ख्याल रखिए और किसी से भी जो है हाथ मिलाने से परहेज करिए, ठीक है ना। दूर से नमस्ते करिए, घर में आने पे जो है साबुन का और सैनिटाइजर का यूज जरूर करिए। अपना ख्याल रखिए, अपने परिवार का ख्याल रखिए। Thank you, have a nice day. आपका दिन शुभ हो।